नरणी ने कहा कि भई मैं तो जानता नहीं विठ्थल की बूर्ती कैसी है मैं तो देखा भी नहीं देखना भी नहीं चाहता कैसे बनाऊ उनकी करदनी तो सेट ने कहा कि साब चलिए जरा नाप तो लियाई है बोले ने ने मैं नहीं जाओं आ तु नाप लिया मैं बना दूँगा साभु कर गया उसने नाप लिया लाके दिया करगनी तयार हुई जाके लगाई भगवान को आई नहीं चार अंगोल छोटी पड़ गई सेट वापिस गया बोले रहे सुनार साब आपने क्या बना दिये तो आई नहीं बिठल को छोटी पड़ गई बोले अच्छ तुने तो नाद दिया मैंने उतनी बनाई साथ पीडियों से हम लोग बना रहे कितनी छोटी पड़ी बोले चार अंगुल नाप के लायों चार अंगुल बढ़ा दिये अब के नाप के गए अब के सात अंगुल बड़ी बन गई देखो आनंद तो फिर लोटा बोले क्या बना दिया साथ अंगुल साथ आठ बार ऐसा ही हुआ साथ बन शोटी पड़ जा ही दे बड़ी बन जा हाच ज़ोड़के साहु भार बोला मेरा बेटा एक साल का अलिया मनों कॉरे पूरी नहीं हो रही हापी जल के नाप लो पुला न ने अरे बोले साफ आप ने ने नाश कर दिया कि उसके हाथ में बागंबर प्रतीत हुआ जो श्व पहंते हैं उसमें क्या है यह तो विठ्थल की कमर रहें इसमें बागंबर कहांसे आया जाए उसने हलकी सी अपनी पटी नीचे करी और देखा उपर तो विठल ने फिर आख पर पटी लगा ली फिर देखा बागमर इस बार गड़बड हुई थोड़ा उपर को हाथ बढ़ाया तो सर्प छुआ उसने का ये सांप कहां से आया विश्णू के सांप से क्या मतला मैं गलत मं पर आख खोली फिर बिट्थल उसने अच्छा हाथों में देखता हूं भगवान मिश्णू के हाथ में शंक गदा चक्र कमल होगा चार हाथ होगी हाथ में देखा तो डमरू हाथ मैं अब उसकी समझ में आना बंद हो गया सिर उपर उठा के देखा तो फिर बिट्थल इस ब पंडरपुर में बिताया के तर्शाट प्रदीप है कोई B.Tec के स्टुडेंट है यहां पढ़ते हैं इन्होंने लिखा है कि कल आप बार बार आस्था के स्थान पर तर्क की बात कर रहे थे क्या तर्क ही सब कुछ है आस्था में कोई शक्ति ही नहीं होती पहली बात तो मैं इस युवाबालक को अशिरवाद देता हूँ कि इसके मन में प्रशन है यह जिस संस्कृति में पैदा हुआ है नाम प्रदीप है इसका मतलब दो सनातनी है हमारे यहाँ प्रशन का आदर है दो अलग-अलग संस्कृतियां है एक संस्कृति वो है जो अपनी बात को फाइनल बांतिया कहती है इससे आगे कुछ बोले तो गरदन कर देंगे सरतन से जुदा और एक हम है यहाँ किसी पर भी सवाल उठाईए सब सवालों का स्वागत है एक संस्कृति है जहां एक वरजित फल को खा लेने के कारण आदम और हववा को पता नहीं था कि यह सेव क्या है उन्हें पता देते कि यह नहीं खाना है उन्हें नहीं खाते उन्हेंने खा लिया और खाने के बाद उन्हें नीचे फैंक दिया कि जाओ अब तुम प्रत्वी पे जाओ एक संस्क्ति तो ये है और एक संस्क्ति ये है कि एक अपरमित शक्ति से भरा हुआ दिव्य वायू और पंच माताओं में पुजित अंजनी के योग से पैदा हुआ बालक अपनी मा को थोड़ी देर किसी विस्तता में देखकर भूख से व्याकुल हुआ तो उसमें आसमान में लटके हुए बालारों सूर्य को सेव समझ कर अगर खा लिया तो उससे सेव तो शुडा लिया गया लेकिन किसी ने उसको शाप नहीं दिया सब ने उसे वरदान दिया कि तु भगवान के काम में आएगा तेरा नाम आस से वजरंग बली रखा जाए तो प्रदीप ने जो कहा है कि आस्था में कोई शक्ति नहीं है क्या मैंने यह नहीं कहा कि आस्था में कोई शक्ति नहीं है मैंने केवल ये कहा कि आस्था तरक की कसोटी पर कसी हुई हो आस्था है तो बड़ी अच्छी बात है आस्था ही तो जीवन है भगवान शीकर्षने भी अर्जुन से का शद्धावान लबते न रहा हे अर्जुन जिसके पास शद्धा है उसे लाब होगा इस्टेशन से आधी रात लोटते वे जब कुटे भी न भोक रहे हो आप जय हनुमान ग्यान मुन सागर गाने लगते हो इसके उच्चारण में आस्था की शक्ती है यह जो रेलवे लाइन के कौने पर पड़ा हुआ एक गोल पत्थर यह गंगा जी की तलहेटी से हरिद्वार रिशिकेश से लाया हुआ एक पत्थर आपकी दादी आपकी मा पूजा ग्रह में रख देती है और उसी के दर्वाजे पर माथा टेक देती है इसी शक्ती का नाम आस्था है शद्धा को सबसे स्यादा है लेकिन शद्धा अगर तर्क से कसकर आएगी तो फिर आप मानने लगोगे अच्छा है कि आप बिना तर्की की शद्धा करोएं तो सबसद्धा है मानी लो लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जिने तर्की भी चाहिए कई बार आस्था तर्क को छोड़ देती है तो नुकसान देती है बंडरपुर में एक निस्संताम सहुकार रहता था एक बनिया था एक व्यापारी था लेकिन बच्चा नहीं हुआ उसने विठ्थल क्या मनोती मांगी मनोती मांगते न तो मुझे बड़ा आस्ष्रे लगता है मेरा स्वबा गया है कि मैं विश्वभर के सारे तीर्थ इस्तानों पड़ जाकर निवेधन कर चुका हूं तो मुझे शुरू में लोग पूचते थी क्या मांगा तो मैं कहता था मैं तो कुछ मांगी नहीं पाया अँछ लोग जो साथ केते तो कहने णिए सोचके जाना सर यहां मांगा पूरा होता है पिर मैं निकला बोले मांगा उमन कने के नहीं भूल गया तो एक ने मुझे का गया बड़ी गढ़ कर देते हो बंग्ते ह Mais डर मैंने का कि मांगी भी नही पंगा तो मेरे उस साथी ने मुझे क्यों नहीं मांग पाओगे मैंने का अगर इसे भी बताना पड़ा कि हमें क्या चाहिए तो पिर ये किसका पिता और हम कैसी अलाहा दिसके उससे क्या मांगना विश्णु से कहते हैं विठ्थल से कहते हैं मेरा ये वाला काम करा दोगे भगवान तो 51,000 की प्रसादी करा हुआ किससे कह रहे हो इस प्रत्वी के गर्भ में भी जितने रतन पड़े हुए हैं इस समुद्र में भी जितने हीरे पड़े हुए हैं उन सब की मालकिन महा माया श्री लक्षमी जिसके चरण चापती हो उसके पती से कह रहा हो तुझे 50,000 रुपे दो मा क्या मुर्टा पूंगा तो साहुकार के पुत्र पैदा हो गया 15 वर्षबाल साहुकार ने मानने था मानी थी के विठल अगर मेरे घर में आंगन में किलकारी गुजी तो मैं तुझे सौने की करधनी पहनाऊंगा करधनी चांदे ने वो तगड़ी जो मनती है मनों का आमना पूर्ण होई साहुकार इस पूरे अंचल के पूरे मराठवाडे के सबसे बड़े कारीगर एक सुनार थे नरहरी उनके पास पहुँचा इसका प्रतीक देखिए सुनार का नाम में नरहरी है नर के रूप में हरी वो विठ्थल का अस्तित्वी सी कारणी करना चाहता तो वो शैव था शिव का भक्त था परम शिव भक्त अगोर एक दम विठ्थल के मंदर के सामने से अगर गुजरे तो नहीं नीचे कर ले यह मंदी मेन देखना पड़ जाए असे भी लोग है मुस्त्रोग मिलते है आप राम पर अच्छा बोलते हैं पर तो मैं तो कृष्ण को मानता हूं मैं ज़का वो भी राम को मानते है और राम युने मानते है तो पता ही है दोनव ठांटो रहे क्या कुछ बड़े कहलेते कुछ छोटे कहलेते तो नरणी ने कहा कि भाई मैं तो जानतानी विठ्थल की बूर्ती कैसी है मैं तो देखा भी नी देखना ही नी चाहता कैसे बनाओं की कर्दनी तो सेट ने कहा कि साहब चलिए जरा नाप तो लियाई है बले नहीं नहीं मैं नहीं जाओंगा तू नाप लिया मैं बना दूंगा साहुकार गया उसने नाप लिया लाके दिया करगनी तयार हुई जाके लगाई भगवान को आई नहीं चार अंगुल छोटी पड़ गई सेट वापिस गया बले रहे सुनार साब आपने क्या बना दिये तो आई नहीं बिठल को छोटी पड़ गई बले चा तुने तो नाप दिया मैंने उतनी बनाई साथ पीडियों से हम लोग बना रहे इ kisses कितनी चोटी बढ़ी फो ले चार अंगुल नाप के लाएं चार अंगुल बढ़ादिये हाथ जोड़के साहुकार बोला साब मेरा बेटा एक साल को होने का हा लिया मनों कामना पूरी नहीं होरी आप हीचल के नापलो बिशानों अरे आपने नाश कर दिया जारा मेरे सौने का, बतो तुब एक ही शर्ट पर जय उआ पर पंटक्रनला सेचिड पांग्र बीट्छल हुआ को, बीट्छल को फिप викडिश इसमें बागंबर कहां से आया उसने हलकी सी अपनी पटी नीचे करी और देखा उपर तो विठल फिर आख पर पटी लगा ली फिर देखा बागंबर इस बार गड़बड हुई थोड़ा उपर को हात बढ़ाया तो सर्प छुआ उसने का ये साप कहां से आया विश्णू के सा देखता हूं शयद कुछ होगा भुजाओं में देखा तो रुद्राक्षबंदे हुए थे फिर आख खोली फिर विठल उसने अच्छा हातों में देखता हूं बगवान विश्णू के हात में शंक गदा चक्र कमल होगा चार हात हो गई हात में देखा तो डमरू हात में आज भी विठल के सिर पर शिविलिंग विश्र में अकेला मिलता है तो पंडरपुर में बिता है यानि कि भगवान में उसे अपने चमतकार से बताया कि ये शैव बनना ये वैश्रों बनना ये शक्त बनना और इसकी बैस में पढ़ना गलत है अन्तते चेतना का एक ही स्वर आस्था तो वो है कि बड़े-बड़े रिशी मुनी तरक शास्र लिखकर जिसे नहीं पाते वास्था पा लेती है मेरे आके कवियों में दिवंगत हो गए दया शंकर अश्क उन्होंने लिखा कि हम शिवालों में घंटे बजाते रहे हम शिवालों में घंटे बजाते रहे एक तवायव के घुमरू भजन कर गए वैशाली की नगरवदु आमरपाली बगवान बुद्ध के सत्संग में पहुँची जीवन बर दे व्यापार किया नाचना किया दूसरों के कहने पर नाची कौने में बैठी रोज रोती थी मुझ डखकर बुद्ध की दृष्टी पड़ी बुद्ध ने अपने प्रिय शिश्य आनंद को बला कर कहा आनंद वो एक स्त्री आती है वो मुझे देख के रोती रह कौन है तो बोले कि ये वैशाली की नगरवधू है आमरपाली भगवान ने का क्यों रोती है उसने का तथागत मैं इतनी दुराचारणी इतनी व्यविचारणी इतनी नीच इस्त्री हूं मैंने जीवन बर अपनी कला का अपने संदरिका सोदा किया मैं तो आपके इस सारे में प्रवेश करने के योगी भी नहीं हो इसलिए पीछे जहां सारे विक्षकों की खड़ाओं पड़ी रती है महां बैट के सुंती हूं मेरा पूरा जीवन व्यर्थ चला गया बगवान ने कहां क्या चाहती है मैं आपके संग में समलित होना चाहती हूं और मैं योग पूरी आत्मा से किया मुझे जरावी पाप का अंश्ट तक पता नहीं चला बगवान ने का ये समाज ने तुझे सौण पाता तूने नहीं चुना इसलिए जितने वर्ष तूने ये काम किया जो अपने रूप का सोधा किया उतने वर्ष भी तू साधना में रही इसलिए सा पर पहुंच कर भी रावण मुक्ष का अलिकारी बना जीवन पर भगवान कृष्ट के निर्देशन में रहे पंडव पहले नरक धर्शन के लिए गए और दुरियोधन स्वर्ग में गया क्यों जुकि भगवान में का स्वधर्मे निधनम श्या पर धर्मो भयाव है जो तुम सोचते हो और जो तुमें लगता है यह बिलकुल ठीक है यह मेरी आत्मा से ठीक है वो भगवान का का रहे है तो तुम पूछते हो प्रदीप के आस्था आस्था तो बहुत बढ़ी है योगी और महिंत जिसे ध्याते रहे मीरा उसे भजन करके पा गई मुझसे पूचा था क अमेरिका में इस्पेन की एक वित्री ने कि आपके आभी एक पुल्टेस है ना और उसकी स्टोरी बड़ी एबसरेड है कि उसने जहर प्यार वो बच गई मैंने कहा कि अगर आस्था मीरा जैसी हो और विश कनया का बता कर भीजा जाए तो दुनिया का हर विश बात दे हो ज शिशक्य है जो भी करोणपती बीमार हो जाता है वो सोचता है कि उनका अपंडमेंट मिल जाए एक बार में उनके घर भोजन पर गया पाची थोती रही घर में जगे जगे गणपती श्री हरी अलग अलग चित्र लिग्रह लगे हुए थे चलने लगे तो जहां से जीना मुर्ता था वहां भी कुछ देवी देवता विराजमान थे बात करते करते हर जगे हर जगे खाना खाने गए तो तो मुझे शररस हुजी मैंने का भाई साव आप इतने बड़े डॉक्टर हो अमरीका में इलाज करते थे दिल को रॉबर्ट से खोलना आपने सिखाया ये इतना ज़्यादा भगवान क्यों ये क्या कर लेंगे उनका जो उत्तर है वो महत्तुकून है उन्होंने का इसलिए ज्यादा बड़ आस्तिक हूं क्योंकि वैग्यानिक हूं मैंने का क्यों कुमार मैंने अपने जीवन में ऐसे हजारों मरीज देखे हैं जिनके साथ मैं इसलिए अंदर गया कि मैं तो यह ही जा रहा हूं कोई भी कर देगा सब कुछ नॉर्मल है इसमें तो कुछ ही नहीं थो जोक नहीं पाया और ऐसे हजारों मरीज हैं जिनको मैं अंदर यह सोच कर गया कि अब तो बहार इने मरा हुआ ही लाना है को कि ने कोई नहीं बचा सकता मैं भी नहीं बचा सकता और वाज 10-10 साल बाद भी अपने जनन दिन मुझे फोन करते हैं कैते हैं डाक्टर साल आपकी बनारस्वीक युवापंडित था वो घाट पे रहता था तर्माल खाता था आप जैसे यजमान पहुंच जाए कोई कुछ खिला है कोई कुछ खिला है दंड पेलता गंगाजी में ना ना सुबह को पूजा करे ना शाम को संध्यावंदन करे ना गंगारती में समलित हो लेक अधकाई से गाट से निकालो क्या अपरादे बहिया बुले यह तो पूजा अर्चना ही नहीं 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 जाते होंगे घर में कोई बृत्य हो जाए तो पंडी जी कहते हैं सूतक लगया पंदर जिन तक पूजा नहीं होगी हवन नहीं होगा गर में नया बच्चा प चलो जी, एक महीना बीथ गया, पठा फिर कुछ नहीं किरे, फिर बुलाया, बोले क्योंगी करता, बोले सूतक लग रहा है, उसको साथ आठ बार बुलाया, हर बार कया, जी करूगा करूगा सूतक लग रहा है, एक दिन घे लिया लोगों ने, बोले तेरे ऐसे कॉन मरजीर है हर महीने कि तेरे रोज सूतक लग रहा है पंडित ने क्या उच्छा उत्तर दिया उसने कहा मैं रोज सुभह उठता हूं तो मेरे हरदे में ज्ञान रूपी पुत्र पैदा होता है और मैं रोज सूता हूं तो मोह रूपी मया मेरी मर जाती है मेरे घर में रोज सूतक रहता है रोज मोह रूपी माया मरती है और जातो ज्ञान मयह सुता और ज्ञान रूपी पुत्र पैदा होता है सूतकम वर्तते नित्यम कधम संध्या मपास बहे मैं कहां से संध्या उपास बहें मेरे को अक्सर महिलाएं पत्र लिखती हैं फेस्बुक में भया मैं पढ़ती तो हूं हन्मान चाली साब मैं पढ़ती तो हूं यह देवी स्तुति पढ़ती तो हूं विश्व शहस्त्र नाम उच्चारण मेरा ठीक नहीं है भगवान मेरी पू था विश्व शहस्त्र नाम पढ़ रहा होगा गडबड़ी होगी उदर से एक प्रोफेसर साब गुच्रे वो कहले किया कर रहा है बोले भगवान की पूझा कर रहा हूं बगवान को संदेश कोले तू मूर के बगवान तेरा संदेश लेलेंगे क्या है तो गलत संस्क्रित इसमनेया कि नामेगे से लेलेंगे, तो क्या बोला है की संदेश लेलेंगे, तो अबनेश ले लेलेंगे क्या मुना कि आपका बच्च्छ है कोईया है बुले, 9 साल काई जाल बोले एक compiled हमें बख्वान मेरी भी उप पढवे क्यों का लिखनी बुछ मेले थीड़े पढ़ झाल झाल